तो आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि भारतीय जनता पार्टी ने कल शाम एक बहुत बड़ी बैठक की है। कल शाम, कल रात 11 बजे से लेकर आज सुबह 3 बजे तक बहुत बड़ी बैठक भारतीय जनता पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति की हुई, जिसमें फैसला लिया गया है 100 उन उम्मीदवारों का जो लोकसभा चुनावों को लेकर मैदान में उतरेंगे। तो भारतीय जनता पार्टी ने लगभग अपने 100 उम्मीदवारों के नाम, जो पहली लिस्ट, 100 उम्मीदवारों की पहली लिस्ट लगभग तय कर ली है और कभी भी ये लिस्ट अब जारी हो सकती है। तो इस लिस्ट में क्या है ये हम आपको बताएंगे, किसका पत्ता कट सकता है और किसे दोबारा मौका मिल सकता है आने वाले लोकसभा चुनाव में, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी लगातार चुनाव को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रैलियां कर रहे हैं। खासतौर पर दक्षिण भारत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त जोर लगा रहे हैं, क्योंकि एक मिशन भारतीय जनता पार्टी ने तय किया है कि इस बार वो कुछ बड़ा करने वाली है। सरकार तो बना ही रहे थे, 2014 में भी सरकार बनी, 2019 में भी बनी, लेकिन 2024 में भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने एक बड़ा मिशन तय किया है, खुद के लिए मिशन तय किया है। वो मिशन क्या हो सकता है? हो सकता है वो 400 प्लस सीटें हो, हो सकता है वो उससे बड़ी कोई बात हो सकती है। लेकिन सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि कल जो शाम बैठक हुई, आज सुबह तक बैठक हुई, उसमें कौन-कौन से ऐसे नाम हैं जो वापस इस चुनाव में लड़ सकते हैं। तो सबसे पहला नाम था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। तो इस मीटिंग में ये संभावित है, तय हुआ है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोबारा से वाराणसी से ही चुनाव लड़ेंगे और लखनऊ से राजनाथ सिंह को दोबारा मैदान में उतारा जा सकता है। और वहीं दूसरी ओर कई ऐसे नेता हैं जिनका पत्ता कट भी हो सकता है। जो संभावित लिस्ट है वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। अब इसके बाद दो सबसे बड़ी बात ये थी कि राजनाथ सिंह लखनऊ से चुनाव लड़ेंगे, उसके अलावा गांधीनगर से अमित शाह को दोबारा मौका दिया जाएगा। मतलब लगभग ये था कि 100 जो लिस्ट, 100 सीटों के लगभग संभावित लिस्ट जो तय हुई है, उसमें जो नाम है वो नाम लगभग वही नाम है जो पहले से चुनाव लड़ते आ रहे थे, लेकिन इसमें कई ऐसे नाम हैं जो बदल भी सकते हैं। जैसे मध्य प्रदेश की बात करें तो shivraj singh chauhan इस बार विधानसभा चुनाव नहीं लड़े थे, तो shivraj singh chauhan को इस बार भोपाल से चुनाव लड़ाया जा सकता है। प्रज्ञा साध्वी भोपाल से इस वक्त सांसद है और इस बार भोपाल से हो सकता है कि उनका जो टिकट है वो कटे और यहाँ से shivraj singh chauhan को मैदान में उतारा जा सकता है। इसके अलावा मैं अगर पश्चिम बंगाल की बात करूँ तो शत्रुघ्न सिन्हा, शत्रुघ्न सिन्हा पश्चिम बंगाल से चुनाव लड़ते हैं, तो उन्हें टीएमसी सांसद हैं इस वक्त और उन्हें टक्कर देने के लिए भोजपुरी, भोज, भोजपुरी स्टार Pawan Singh को इस बार भारतीय जनता पार्टी मैदान में उतार, उतार सकती है। और ऐसा माना जा रहा है, ऐसी बातें लगातार मीडिया में चल रही हैं कि इस बार हो सकता है कि कई ऐसे स्टार हैं जिनको भारतीय जनता पार्टी मैदान में उतारेगी, क्योंकि कई ऐसी सीटें हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव नहीं जीत पाई थी और ये वो सीटें हैं जहां भारतीय जनता पार्टी को इतिहास रचने के लिए सीटें उनको लगातार रोक रही थी, तो यहाँ पर वो बड़ा दाव खेल सकती हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि मथुरा से हेमा मालिनी या श्रीकांत वर्मा, ये इन दोनों में से कोई भी इस बार इनको टिकट मिल सकता है। ये जो नाम मैं आपको बता रहा हूँ ये संभावित नाम है, हालांकि लगभग ये नाम तय माने जा रहे हैं। और इसी के अलावा मैं आप आजमगढ़ से दिनेश लाल यादव को दोबारा टिकट मिल सकता है, आगरा से एसपी सिंह बघेल को मिल सकता है और बड़े नाम आपको बता रहा हूँ। और वहीं जो ये नाम है, जो ये लिस्ट कल आई है, ये उत्तर प्रदेश, और पश्चिम बंगाल और उत्तराखंड समेत और दिल्ली दिल्ली और सबसे बड़ी इसमें बात करूं कि दिल्ली में इस बार बड़ा होने वाला है, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि बहुत से नाम दिल्ली में ऐसे हैं बदल सकते हैं। तो लगभग कल जो शाम को दिल्ली की जो सीटें आई तो वेस्ट दिल्ली से प्रवेश वर्मा को टिकट मिल सकता है, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से मनोज तिवारी दोबारा मैदान में उतर सकते हैं और इसके अलावा गुना से ज्योतिरादित्य सिंधिया, भारतीय जनता पार्टी में एक बड़ा गेम जो उन्होंने बड़ी मदद भारतीय जनता पार्टी की की यहाँ पर सरकार बनाने के लिए मध्य प्रदेश में, और जब से वो आए हैं तो पहले से पहले भी वो गुना से सांसद थे और दोबारा उन्हें वहीं से इस बार टिकट मिल सकता है। अब उत्तराखंड की बात करते हैं तो उत्तराखंड में लगभग चार सीटें ऐसी हैं वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी जो अभी लोकसभा सांसद हैं, जिनको पिछली बार टिकट मिला था, उन्हीं को दोहरा सकती है, क्योंकि लगातार 10 साल इन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को जीत दिलाई है। तो हो सकता है कि इस बार भी चार सीटें तो लगभग है, लेकिन गढ़वाल की जो सीट है, जो गढ़वाल की एक सीट है, वहाँ से इस बार कैंडिडेट चेंज हो सकता है। तो इस प्रकार की कल की बैठक में आई। और इसके अलावा जो एक और बहुत बड़ी सीट है, अयोध्या की सीट। देखिए, अयोध्या चर्चा का विषय है क्योंकि भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा कुछ दिन पहले अयोध्या में हुई है और अयोध्या से किसे टिकट मिल सकता है तो मैं बता दूं कि अयोध्या से इस बार लल्लू सिंह ये हो सकते हैं, इन्हें भारतीय जनता पार्टी की ओर से टिकट मिल सकता है। तो ये जो नाम थे, ये नाम संभावित नाम है और इनकी लिस्ट जो पहली लिस्ट है भारतीय जनता पार्टी की कभी भी जारी हो सकती है। और लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त साउथ में रैलियां कर रहे हैं। आज वो कई प्रदेशों में कई कई सौगातें देने वाले हैं प्रदेश के लोगों को, खासतौर पर झारखंड में वो जा सकते हैं। तो इस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी ने तो अपना चुनावी कैंपेन शुरू कर दिया है और पहली लिस्ट भी कभी कभी भी जारी हो सकती है। और ऐसे में अब देखना ही होगा कि कांग्रेस क्या कदम उठाती है, कांग्रेस कब मीटिंग करती है और कब अपनी जो उनके कैंडिडेट्स होंगे लोकसभा चुनाव में उनकी लिस्ट कब उतारती है। तो ये लिस्ट का हमें इंतजार रहेगा भारतीय जनता पार्टी की। हालांकि अभी भारतीय जनता पार्टी ने इसके जारी नहीं किया है, लेकिन जो संभावित नाम है वो लगभग तय माने जा रहे हैं। तो लगातार हम आपको चुनाव की खबर देंगे किस प्रकार से बीजेपी और कांग्रेस लोकसभा चुनाव को लेकर एक्टिव हो गई है। लगातार हम आप, आप तक खबरें पहुंचाते रहेंगे। देखते रहिए India.com.